बेसुद हालत में एक लड़की जिसने अपने आधे हिस्से पर कपड़े पहने हुए थे और उसके आधे हिस्से पर कपड़े नहीं थे वो लड़की लगबग 65 किलो मीटर का सफर एक घंटा 40 मिनट तक तैं करती रहती है चलती चली जाती है यह दिल्ली का वच्छित्र था ज ना किसी पुलिस वाले ने देखा ना ही किसी राहगीर ने देखा लेकिन एक राहगीर भला आदमी उस लड़की को देख लेता है तब देख लेता है जब वह सड़क के किनारे पड़ी हुई थी उस लड़की को हस्पिटल पहुचाया जाता है तब पता चलता है कि इसके सा तो सामोहिक बलतकार किया गया है अब इस बात की जो गूज है पुलिस में पहुश जाती है लेकिन पुलिस इस मामले को बिल्कुल दबा लेती है यानि कि सांध कर लेती है इसमें एक महिला अफिसर होती है महिला अफिसर का नाम होता है जैसे ही उनकी नजर इस केस पर पढ़ करना है या किसी को खाना है तो वह जा सकता है तीम में वही रहेगा जिसे आराम की बिल्कुल जरूरत नहीं है जिसको खाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है घटना करम का खुलासा हो जाता है ना कि वह पूरी दिल्ली में बल्कि जहां जहां तक इस घटना करम की गूज फैलती है वहाँ वहाँ तक लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं यह घटना निर्भया कांड की याद दिलाती है वह निर्भया कांड जिसने पूरे देश को खिला करके रख दिया था नमस्कार दोस्तों मैं हूँ निर्भया आज की जो सची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ यह सची घटना है राष्टी यह राजधानी दिल्ली के काले खां का एक इलाका होता है फुटपात का वह किनारा था 11 अक्टूबर 24 की रात लगभग एक बच के 55 मिनट के आस पास का वाक्या था नौ से ना का एक अधिकारी निकला हुआ जा रहा था तब उसकी नजर फुटपात पर पड़ी हुई एक लड़की पर जाती है उस लड़की के तन पर आधे कपड़े थे और आधे से जादे हिस पुलिस को सुचना देते हैं पुलिस कंट्रोल रूम को फोन करते हैं कंट्रोल रूम को फोन करने के बाद पुलिस जब मौके पर आती है और जैसे ही पुलिस मौके पर आती है उस लड़की को ले करके सीधा एमस पहुच जाती है एमस में जब उस लड़की को भरती करया ज पूचा है जो जाहिर सी बात है जब डाक्टर ने बोला तो कोई भी समझ जाएगा कि हाँ भारी असर हुआ होगा दरसल उसके साथ पुलús करेंगहा साथ वर सामुहिक बलतकार किया गया था उस वह किस ने किया था अब यह सवाल कैसे तलास करएं कैसे ढूड़े बस बस यहीं पुलिस के लिए एक बहुत बड़ी चुनवती बन जाती है, पुलिस आखिरकार करें तो क्या करें, जब उस लड़की से बाचित करने की कोशिस कर रही थी, वो लड़की बेसूत थी, बोलने की इस्तिमें थी नहीं, मांसिक रूप से लग रहा था कि पूरी तरीके ना लेकर के आते, तो सायद यह लड़की मर जाती, यह बच नहीं बाती, क्योंकि इसका जो ब्लड था प्राइबेट पार्ट से, यानि की भारी मातरा में बह चुका था, अब जब दिन पर दिन बीत रहे थे, पुलिस वाले परिसान हो रहे थे, जो यस्पी और शर्यास सि गनदा और गिनोना कृत किया है, तभी एक आइडिया आता है और इस आइडिया के बीच में एक महिला सिपाई जो हती है, उस महिला सिपाई को साधिवर्दी में उस जग़े भीजा जाता है, ऐसे बात कर रहे थी जैसे कि लगे कि socio-sail worker हो, ऐसे बात कर रहे थी जैसे लगे कि वह कितनी उस लड़की की हमदर्द है उसके साथ जा करके जिसके साथ गलत और गंदा घिनोना कृट हुआ था उसके पास में जाना उसके साथ बाचित करना उसको खाने का समान देना उसकी छोटी से छोटी चीजों का ख्याल रगना अब वह जो लड़की जो होती है जो बे उसको दोस्त समझने लगती है तब जोर जोर से रोने लगती है क्योंकि उसे लग रहा था कि सायद उसकी फर्याद सुनने वाला कोई आ गया है अब उस महिला सिपाई के सामने इस लड़की ने जो कई दिनों तक उसका इलाज चल रहा था जिसके दिमाग का इलाज चल रहा थ उसने अब बोलना सुरू किया। उसने उस महला सिपाही से बताया कि वो उरुषा की रहने वाली है औरुषा में उसने MSW यानि कि Master of Social Work में MA कोर्स होता है वो पिया हुआ है। यहां जो कॉर्स होता है, समास सिवा के लिए कॉर्स करते हैं, MSW उस को करने के बाद, उसने नर्सिंग का कॉर्स किया, और इसी बीच में उसके एक दोस्त से बात होती है, दोस्त उसका दिल्ली में रहता था, दिल्ली वाले दोस्त कहता है कि अगर आपको अच्छा कैरियर बन लड़की होनहार होसियार अब उसे उसने जो कोर्स किया था उसी के हिसाब से नर्सिंग कोर्स हो या MSW उसने उस कोर्स के हिसाब से गरीब बच्चों की मदद करना शुरू कर दिया था साथ ही गरीब महिलाओं की काम कर सकती होरी लड़की बोज लगने लगती है उसे लग रहा था कि जैसे कि अब पता नहीं वह उसके लिए जो कमाया हुआ है उसी का खाती है उसक यहां रहती है क्या करें तो अब उसने थोड़ा सा उससे दूर हटने लगता है अब इस लड़की को लगता है कि यहां पर रहेगी तो साहथ सही नहीं है इसलिए उसने अपने दुस्त की उस जगह को छोड़ा और किसंगर के इलाके में पहुँंच जाते हैं वहां पर ननो के साथ रहना सुरूं कर देती है ननो समाज सिवा करती है घरीबों की मदद करती है असहायों की मदद करती हैं रहतेे उस लड़की का संतुलन था है बिगड़ने लगता है अच्छी पढ़ी लिखी नर्सिंग कोर्स MSW का कोर्स उसने किया हुआ था उडिशा से दिल्ली अपना केरियर बनाने के लिए आई थी और अचानक ही उसका मांसिक तबियत कुछ जादे खराब होने लगता है तो वह अचानक से यहां से निकल जाती है चली जाती है जुलाई 24 में रहती थी और वह अचानक से चली गई है अब लड़की ने नया ठिकाना ढूंड़ना शुरू कर दिया जैसे की बस स्टाब जैसे की ओबर ब्रीज जैसे की रेलवेई स्टेशन या ओबर ब्रीज की नारे जो खुटपात होते हैं वहां पर इस तरीके से रहने चली जाती है लेकिन वह नहीं जानती थी कि दिल्ली सेफ नहीं है दिल्ली में कुछ भी हो सकता है और 10-11 एक्टूबर 24 के वहां रात होती है रात के लगभग 9 बजे के आज पास का वक्त रहा होगा दो ब्यक्ति आते हैं एक का दाम प्रमोद उर्फ बाबू होता है जो कि दिल्ली के नरेल में और स्थाई रूरफ से रह रहा था लेकिन इस्थाई रूरफ से अंबेटकर नगर उत्तरप्रदिश का रहने वाला होता है दूसरा जो होता है समसूल उर्फ राजू जो की गाधी नगर दिली में अस्थाई रूप से रह रह रहा था और वैसे मुलतर रहने वाला वह बेगुसरा बिहार का रहने वाला होता है इन दोनों की नजर पड़ती है समसुल जो होता है वह दोनों पैरों से बिकलांग होता है यानि कि ठीक से चल भी नहीं पा रहा था हाथ की भी हालत ऐसी ही थी दूसरा जो प्रमोध होता है वो भी राक्षक से कोई कम नहीं था इस लड़की को अपने साथ ले करके जाते हैं सुनसान जाडियों के पास जहां मेट्रो स्टेशन है उसी के पास कुछ जाडियां थी उन जाडियों के पास ले करके जाते हैं दोनों उसके साथ मिलगर के सामोहिक बलतकार करते हैं लड़की बिरोद करने की सिति में इसलिए नहीं थी क्योंकि उसका जो मांसिक जो आगहाद पहुचा था किसी बात को ले करके वो परिशान थी समझ नहीं पा रही थी कि आखिरकार क्या हो रहा है दोनों मिलकर के उसके साथ गंदा घिनोना क्रित करते हैं जब मन भर जाता है उसके बाद इन दोनों पर इस लड़की पर एक नजर पढ़ती है आटो वाले की आटो वाला जो होता है उसका नाम प्रभुमातो होता है जो की कोटला मुबारकपूर दिली का रहने वाला होता है और इस्थाई रूप से लेकिन इस्थाई रूप से मोतिहारी गया घाट विहार का रहने वाला होता है उसने जब इन त्वीनों को देखा देखने के बाद उस साह कोटला की तरफ ले करके जाता है वहां पर किला होता है किला के पिछे जो सर्विस मार्ग होता है उसके पास ले जाकर के फिर से इसके साथ बलतकार करते हैं और तीनों मिल करके उसके साथ तब तक यह गंदा और घिनोना खृत करते रहते हैं जब तक क्या उनका जो है मन भ जलती है और चलते चलते वह लगभग सराय कारली तक पहुच जाती है एक सट किलोमेटर कहते हैं कि अगर कोई पैदल इस राश्ते का सफर करता है तो धीरे धीरे अगर चलता है तो कम से कम उसको दो घंटे में वह पहुचेगा यानि कि तीन बज के दस मिनट पर उस लड़की पर एक नजर पहुचती है और वह बैठी हुए ती सर्विस रोट के किनारे तो एक नवसेना का जो अधिकारी होता है अदिकारी उससे देखा उसके बाद प्लिस को फोन किया पुलिस इस हास्पिटल ले जाती है फिटल में जब बाचित नहीं हो पाती है तो एक महिला सिप तुच्छानी जिस किसी को भूक लगती है जिस किसी को काम नहीं करना है वो टीम का इसता न सखाhrips बने बस यहां पर जो होती है वो लीड मिल चुकी होती है साथ ही लीड मिलने के शाथ mooi पुलीkówWithstudically के लड़के की समसुल विकलांग होता है अब पुलीस ने अपना यती दिन में लेकिन 21 दिन में पुलिस आखिरकार उन दरिंदों तक पहुँ जाती है, उन्हें गिरापतार किया जाता है अब गिरापतार करने के बाद उनको जेल भेजा जाता है। जब इस घटना करम का खुलासा होता है तो लोगों को यकीन नहीं हो रहा था कि जैसे निर्भया के साथ दरंदगी हुई थी या दरंदगी जो हुई है उडिशा के इस लड़की के साथ वह कम नहीं है। निर्भया जैसा कोई कम अपराध नहीं हुआ है। देखने वाली बात यह है कि क्या यह अपराधी फासी के फंदे पर चढ़ेंगे या फिर वैसे ही पोड़कचरी के चक्कर कारते कारते यह लड़की मजबूर होकर अपने घर चली जाएगे। यह अपील करना चाहते हैं कि इस मामले को फास्ट्रेक कोट में चलाया जाया और इन दोस्यों को कम से कम समय में फासी के फंदे पर चढ़ा कर वैसी ही मिशाल पेस की जाया जैसा की निर्भया के दोस्यों के साथ हुआ था। दोस्तों इस पर आपकी क्या राह है आप हमें जरूर बताएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर हमारे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए उससे हमारा हशला बढ़ता है चलीए दोस्तों फिर में तेहने वीडियो के साथ आज के लिए इतना हितर तक के लिए जहिंद बनेवाद